हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel smart academy पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रसायन विज्ञान कक्षा बारह की तीन अति महत्वपूर्ण रासायनिक अभिक्रियाओं को देखेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है रसायन विज्ञान Class twelfth प्रमुख रासायनिक अभिक्रियाएं। दोस्तों ये बोर्ड एग्जाम में आपके पूछी जाती हैं। ये रिएक्शन कुछ इस प्रकार से है। पहली अभिक्रिया है हमारी फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। दोस्तों यह अभिक्रिया आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो चलिए देख लेते हैं। फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और एल्किल हैलाइड को निर्जल A L C L three की उपस्थिति में अभिकृत करते हैं तब बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु एल्किल मूलक द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है। अब दोस्तों चलिए इसे इसका रिएक्शन देखते हैं, उदाहरण कैसे। तो कहा क्या गया इसमें, जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, आप दोस्तों इसमें एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की जगह पर बेंजीन ले सकते हैं या अन्य भी ले सकते हैं। तो चलिए हम इसमें पहले बेंजीन लेते हैं। तो बेंजीन का फार्मूला होता है दोस्तों, उदाहरण इसका उदाहरण इसमें दोस्तों हम पहले बेंजीन लेते हैं। बेंजीन का फार्मूला होता है C six H six, benzene हो गया। अब कहा गया दोस्तों और एल्किल हैलाइड को। अब दोस्तों इसमें एल्किल हैलाइड क्या है, जैसे हम यहाँ पर मेथिल हैलाइड, एथिल हैलाइड कुछ भी ले सकते हैं। तो हम जैसे मेथिल हैलाइड लेते हैं, तो बेंजीन को एल्किल हैलाइड यानी कि methyl halide C H three. अब दोस्तों हैलाइड समूह जानते होंगे आप, सी एल हो गया, आई हो गया, यानी हैलोजन परिवार के जो होते हैं। तो जैसे हम C H three C L लेते हैं तो ये दोस्तों हमारा मेथिल हैलाइड हो गया। तो कहा क्या गया है, जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और एल्किल हैलाइड को निर्जल A L C L three की उपस्थिति में। अब दोस्तों निर्जल A L C L three यानी कि ये क्या है, उपस्थिति, यानी कि ये उत्प्रेरक है हमारा। और आप जानते होंगे दोस्तों उत्प्रेरक का काम होता है अभिक्रिया के वेग को घटा या बढ़ा देता है। दोस्तों यह अभिक्रिया में भाग नहीं लेता, उसके वेग को घटाता या बढ़ाता है। तो हम यहाँ पर इसे A L C L three को उत्प्रेरक के रूप में लेंगे। तो यहां पर दोस्तों होगा निर्जल A L C L three.
ये हो गया दोस्तों हमारा। अब इससे हमें उत्पाद क्या प्राप्त होगा, तो इसमें कहा क्या गया है, उपस्थिति में अभिकृत करते हैं तब बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु, यानी कि बेंजीन का जो दोस्तों हाइड्रोजन परमाणु है ये किससे, एल्किल मूलक द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है, यानी कि हाइड्रोजन परमाणु, इसका हाइड्रोजन परमाणु इसके एल्किल मूलक यानी Cl द्वारा हाइड्रोजन प्रतिस्थापित हो जाएगा और बचेगा क्या हमारा सी सिक्स एच फाइव और C H three, C H three और दोस्तों इधर हमारा प्रतिस्थापित हो जाएगा हाइड्रोजन परमाणु इसका और ये हमारा एल्किल मूलक यानी एच सी एल हमारा शेष बच जाएगा। तो ये दोस्तों C six H five C H three हमें प्राप्त होगा। अब ये होता क्या है दोस्तों, तो इसे हम कहते हैं टॉलुइन। ये दोस्तों टॉलुइन का फार्मूला है C six H five C H three plus H C L, ये दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्राप्त हो गया हमें। तो यही है हमारी फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया, यानी जब बेंजीन या अन्य एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन और एल्किल हैलाइड को निर्जल A L C L three की उपस्थिति में, यानी कि निर्जल A L C L three हमारा उत्प्रेरक का काम कर रहा है, की उपस्थिति में अभिकृत करते हैं तब बेंजीन नाभिक का हाइड्रोजन परमाणु यानी कि बेंजीन का हाइड्रोजन परमाणु एल्किल मूलक द्वारा प्रतिस्थापित। नेक्स्ट है स्टूडेंट Wurtz Fittig abhikriya. अब ये क्या होती है, तो इसमें देखते हैं एल्किल हैलाइड या एल्किल हैलाइड का एथिल हैलाइड से शुष्क ईथर की उपस्थिति में, शुष्क ईथर में सोडियम की उपस्थिति में, दोस्तों सोडियम की उपस्थिति, इसमें सोडियम क्या है, उत्प्रेरक का कार्य करेगा, में संयोग करके एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त करने की अभिक्रिया हमारी Wurtz Fittig abhikriya कहलाती है। चलिए अब इसमें एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड क्या होता है दोस्तों, जैसे हमने अभी किया था उसमें C H C L three, तो हम यहाँ पर सी एच थ्री और हम इसमें जैसे आयोडीन ले लेते हैं हाइलाइट की जगह पर, यानी क्लोरीन की जगह पर आयोडीन ले ली, ये भी दोस्तों हाइड्रोजन परिवार से है। अब एल्किल हैलाइड तथा एथिल हैलाइड, तो एथिल हैलाइड हो गया हमारा। अब एल्किल हैलाइड तो इसमें हम लेते हैं एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से, यानी कि C H three H five, इसमें भी दोस्तों एल्किल हैलाइड की जगह पर आई ले लिया, यानी कि ये भी हाइड्रोजन परिवार से, तो ये हो गए। अब क्या कहा गया दोस्तों, इसमें सोडियम की उपस्थिति में संयोग करने पर, इसमें सोडियम से संयोग भी करेंगे तो Na लेंगे, टू एन ए। अब दोस्तों सोडियम की उपस्थिति में, यानी कि इसमें भी शुष्क ईथर है, तो उत्प्रेरक का कार्य क्या कर रहा है, शुष्क ईथर, शुष्क ईथर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन प्राप्त करने की अभिक्रिया। अब इसमें दोस्तों हमें इसके संयोग से प्राप्त क्या होगा, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, यानी कि एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन तो कहें तो ये सी सिक्स एच फाइव और सी एच थ्री ये हमारा अलग हो जाएगा और टू एन ए हमें प्राप्त होगा, तो हमारा जो इसका उत्पाद प्राप्त होगा यहाँ पर दोस्तों, तो इसे हम कहेंगे सी सिक्स एच फाइव और ये दोस्तों इसके साथ सी एच थ्री ये हमारा अलग हो जाएगा और प्लस हमें प्राप्त होगा एन ए आई और टू इसका है तो दोस्तों ये टू हो गया और दो आई हो गए, तो हमारा अभिक्रिया भी बैलेंस हो गई। इस प्रकार से ये भी दोस्तों हमारा क्या है, टालुइन है, टालुइन, और इसे ही दोस्तों हम कहेंगे एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। तो ये दोस्तों हमारी हो गई Wurtz Fittig abhikriya. इस प्रकार से ये रिएक्शन हमारी कंप्लीट हो गई। अगली रिएक्शन क्या है दोस्तों, सिम्ट अभिक्रिया। तो इसे क्या कहेंगे, यह प्राइमरी एमीन बनाने की विधि है। कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया हाइड्रोजोइक एसिड यानी कि एन थ्री एच के साथ सांद्र H two S O four की उपस्थिति में जीरो डिग्री सेल्सियस पर कराने पर मेथिल एमीन बनता है। दोस्तों सांद्र H two S O four और तनु H two S O four यानी कि सांद्र और तनु आप जानते होंगे, सांद्र का मतलब गाढ़ा विलयन और तनु का मतलब पतला विलयन। तो ये हो गया हमारा। अब चलिए इसका उदाहरण देखते हैं। इसमें दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया, तो कार्बोक्सिलिक अम्ल का सूत्र होता है दोस्तों C H three C double O H, ये दोस्तों क्रियात्मक समूह है, सी डबल ओ एच ये क्रियात्मक समूह है की अभिक्रिया हाइड्रोजोइक एसिड से कराने पर, अब इसमें हाइड्रोजोइक एसिड लेंगे एन थ्री एच, अब किसकी उपस्थिति में है दोस्तों, तो सांद्र H two S O four यानी कि सांद्र H two S O four हमारा उत्प्रेरक है, सांद्र H two S O four, इसका काम क्या है दोस्तों, उत्प्रेरक का कार्य कर रहा है। इसमें प्राइमरी एमीन बन रहा है हमारा, तो प्राइमरी एमीन यानी कि एमीन का जो क्रियात्मक समूह होता है वो एन एच टू होता है। तो इससे हमारा क्या प्राप्त होगा दोस्तों, सी एच थ्री और इसके साथ दोस्तों ये एन एच टू हमारा अलग हो जाएगा, तो एन एच टू ये दोस्तों क्या हो गया, प्राइमरी एमीन, इसे हम क्या बोलेंगे, मेथिल एमीन, मेथिल एमीन। अब हमारा दोस्तों बच क्या रहा है, तो इसमें हमारा प्राप्त होगा प्लस सी ओ टू बचेगा हमारा और प्लस एन टू, ये दोस्तों हमारा बच रहा है। तो ये हो गई दोस्तों हमारी सिम्ट अभिक्रिया।